नमस्कार दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपनी यूट्यप चानल दे ट्रेडबूल ओफिशल में दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि निफ्टी फिफ्टी कल 26 अपरिल के दिन कहां पे कामकाज कर सकता है आपके कॉल पूट के क्या टर्गेट रहेंगे बट उससे पहले देखते हैं मार्केट ने आज कहां पे कामकाज किया आज मार्केट के अंदर कैसा दिन रहा दोस्तों पहले तो मार्केट ने हमें एक फ्लाट उपनिंग दी 17,720 का यहां पर एक अपना दिन का लो लगाया और इसके बाद धीरे-धीरे मार्केट continuously उपर की तरफ यहां पर बढ़ते रही तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो मार्केट में आपको यह एक चैनल यहां पर बनता हुआ नजर आएगा निफ्टी के अंदर इसी चैनल फ़ॉर्मेशन में market में यहां पर ट्रेड किया और 12 बज़े के बाद इसी चैनल का breakdown हुआ और breakdown को हम ने capture भी किया मार्केट के अंदर फिर मार्केट न आ अपने दीन की इस channel बनाया और धीरे धीरे इसी particular channel के अंदर market में यहाँ पर trading की है फिर इस channel का market breakdown देती है और उसके बाद फिर से एक market के अंदर ऐसे ही एक channel की formation market में होती है और फिर market यहाँ पर तीन बजे के आसपास इसका एक breakdown हमें देती है तो दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज़ यहा बाफ कीज़ेगा 17740 यह एक बहुत ही बड़ा एक support market में बना हुआ है इस support के नीचे अगर market जाएगी तो एक अच्छा हमें fall देखने को मिल सकता है अब बात करते हैं कि कल market कहां पर open हो सकती है क्या levels market में हमारे पास रहेंगे तो दोस्तों सबसे पहले देखते हैं global markets में हम हमारे पास डाउ जोन्स में क्या हो रहा है तो दोस्तों वीडियो बनाते समें डाउ जोन्स इस टाइम पर तकरीबन 190 points माइनस में है अगर बात करें हम यहां पर S&P index की तो standard and poor index वीडियो बनाते समें तकरीबन minus 40 points पर अगर हम NDX की बात करें तो NASDAQ यहां पर वीडियो बनाते समें तकरीबन minus 160 points पर और अगर हम बात करने वाले हैं यहां पर S&P index की तो STX lift यहां पर video बनाते समय तकरीबन माइनस 24 point के आसपास यहां पर trade गरता हुआ आपको नजर आ जाएगा अब बात करते हैं कि market के अंदर हमारे पास opening किस तरफ हो सकती है तो दोस्तों यहां पर यह सभी चीज़े देखकर आप यहां पर market में देख सकते हो कि एक gap down opening market में chances बने हुए है global markets के accordingly market यहां पर तकरीबन 17,730 levels के आसपास आपको एक opening 30 points के आसपास दे सकता है आपको याद रखना है कि अगर market इस particular level के नीचे जाता है तो हमें PDL previous जो की वेट करनी है 17,720 के नीचे market जाते ही हम पोट की positions बना सकते हैं market में targets फिर नीचे की तरफ आपके पास 17,650 और 17,625 तक के intraday में बिल जाएंगे उपर की तरफ दोस्तों हम तभी position में आएंगे जब market यहां से कम से कम 17,770 का level उपर निकल कर हमें cross करके दिखती भी नदर आएगी 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर और फिर आपके उपर की तरफ target 17,800 और 17,825 तक के भी हो सकते हैं तो उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आई है तो लाइक का बटन जुरू प्रिस करिएगा आपने अगर भी तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे तांकि मेरी कोई भी वीडियो आप से मिस ना हो लाइस्ट्रिम को देखते रहें विगोईज उसके अंदर जुमे लेवल मार्ग करता हूँ आप उसका भरपूर फाइदा उठा सकते हैं तो जल्द ही मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक की लिए नमस्ते थांकियों बाबाई